तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लाए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट और आज के काम की जितनी भी अपडेट है वो सारी सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो जो भी साथी चैनल पर नए हैं पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, जिससे आप लोगों को सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को।
ठीक है, तो आज हम बात करने वाले हैं CTET 2022 की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि है चक्षु पब्लिकेशन की। आप यहां पर देख सकते हैं कंप्लीट गाइड है, जो कि कक्षा एक से पांच के लिए पेपर वन के लिए बेस्ट गाइड है, जिसमें आपको बाल विकास शिक्षा साथ हिंदी, इंग्लिश, गणित, पर्यावरणीय अध्ययन के आपको तीन हजार से ज्यादा आपको अध्यायवार महत्वपूर्ण प्रश्न मिलेंगे। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के चार आपको सॉल्व पेपर मिलेंगे। आप इनको देख सकते हैं, बेहतरीन तरीके की ये बुक है, आप इसको देख सकते हैं। ये बुक आपको मार्केट में भी मिल जाएगी, साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने जो है लिंक दे दिया, वहां से भी आप मंगा सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया, आप उससे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो और मार्केट के हर एक बेस्ट जो है बुक स्टोर पर भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, बिल्कुल बेहतरीन तरीके से इस बुक को डिजाइन किया गया है। चलिए, तो आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे सीटेट प्राथमिक स्तर के लिए कक्षा एक से पांच के लिए संस्कृत विषय की भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। साथ ही साथ स्टडी गाइड भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, लिंक नीचे जाकर आप ले सकते हैं।
सबसे पहले तो यहाँ पर हम बात करेंगे UP स्कॉलर्शिप और जो यहाँ पर शुल्क भरपाई है उसके बारे में। यहाँ लिखा है कि जीरो फीस पर दाखिला लेने पर संस्थान के खाते में जाएगी भरपाई की राशि। अगर आप लोग अपने कॉलेज में एससी हैं, एसटी हैं और आप जीरो फीस पर एडमिशन आप लेते हैं तो जाहिर सी बात है कि जो उसकी स्कॉलरशिप आएगी वो आपके खाते में नहीं आएगी, अब वो जो है संस्थान के खाते में चली जाएगी। यहाँ पर लिखा है कि शिक्षण संस्थानों में जीरो फीस पर दाखिला लेने वाले शुल्क भरपाई की राशि अन्यत्र खर्च नहीं कर पाएंगे। इसके लिए समाज कल्याण विभाग ऐसी व्यवस्था करने जा रहा है कि वह राशि सीधे संस्थानों के खाते में ही जाएगी। यह व्यवस्था अगले सत्र से लागू कर दी जाएगी। प्रदेश में एससी एसटी छात्रों को सरकारी व सहायता प्राप्त सरकारी संस्थानों में जीरो फीस पर दाखिला दिया जाता है। यह सुविधा उन विद्यार्थियों को मिलती है जिनके परिवार की सालाना आय ढाई लाख रुपए तक है। अभी तक की व्यवस्था में सरकारी छात्रों के खाते में राशि भेजती थी, लेकिन देखने में आया कि तमाम छात्र यह राशि संस्थानों में जमा नहीं करते और दूसरे काम में खर्च कर लेते हैं। बड़े पैमाने पर यह समस्या सामने आने पर अब समाज कल्याण विभाग नई व्यवस्था लागू करने जा रहा है। इसके तहत शुल्क प्रतिपूर्ति की राशि के भुगतान के लिए प्रत्येक पात्र छात्र के लिए एक इलेक्ट्रॉनिक कोड दिया जाएगा। जैसे ही उस कोड का इस्तेमाल करेगा राशि उसके खाते के बजाय संस्थान के खाते में पहुंच जाएगी। तो कुल मिलाकर आप लोग यहां पर देख सकते हो। और एससी एसटी छात्रों की शुल्क प्रतिपूर्ति का साठ फीसदी हिस्सा केंद्र सरकार देती है, इसलिए केंद्र सरकार के साथ इस बारे में वार्ता चल रही है। तो यहाँ पर एक बहुत बड़ी बदलाव की बात की है। जैसा कि आपको पता है कि कुछ प्राइवेट कॉलेज हैं, कुछ यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज हैं जो एससी और एसटी के छात्रों को जीरो फीस पर एडमिशन देते हैं और इसी शर्त पर वो जीरो फीस पर एडमिशन देते हैं कि जब उनकी स्कॉलरशिप आएगी या जब उनकी स्कॉलरशिप आएगी उस स्कॉलरशिप को उन्हें संस्थान में जमा करना होगा। लेकिन जो बहुत सारे छात्र वो क्या करते हैं कि उनकी स्कॉलरशिप आने के बाद में वो संस्थान में उसको जमा नहीं करते हैं, उस स्कॉलरशिप को खर्च कर देते हैं। इसलिए अब ये व्यवस्था की जा रही है कि अब उनकी जो स्कॉलरशिप है वो सीधे के सीधे जो है यहाँ पर सीधे कॉलेज में भेज दिया जाएगा। तो ये बहुत बड़ा बदलाव जो है UP स्कॉलर्शिप में होने जा रहा है। ठीक है, हालांकि अभी इसकी लास्ट डेट के बारे में कुछ नहीं आया कि इसकी लास्ट डेट बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी, लेकिन उम्मीद है बढ़ेगी। आपको एक दो दिन का इंतजार करना होगा। ठीक है, आप लोग करिए इंतजार, जब बढ़ेगी या फिर जो भी अपडेट मुझे आएगी आपको हम जरूर बताएंगे। चलिए अगली अपडेट के बारे में देखते हैं। अगली अपडेट यूपी ट्रिपल एस सी से है।
UPsssc से इंपॉर्टेंट अपडेट यह है कि अगर आप लोगों ने forest guard का अभी तक फॉर्म नहीं डाला है तो आप जाकर आज डाल सकते हैं। आज जो है उसकी अंतिम तारीख है। आपको हम बता दें कि अंतिम तारीख इसकी छह तारीख थी, लेकिन अब उसको बढ़ाकर नौ तारीख कर दी गई है। ठीक है, तो आज जो है उसकी लास्ट डेट है, आप लोग तुरंत जाकर उसको जो है भरवा सकते हैं। चलिए अगली बड़ी अपडेट की बात करते हैं जो कि एसएससी से है। आपको पता होना चाहिए कल जो है ssc gd constable की पच्चीस पदों पर जो अभ्यर्थी हैं उनको कल सफल कर दिया गया है और उनका जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया गया है। एसएससी ने केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल सीएपीएफ, एनआईए एवं एसएसएफ में कांस्टेबल एवं असम राइफल में राइफलमैन परीक्षा 2021 में पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया है। इनमें बाईस हजार चार सौ चौबीस पुरुष एवं अट्ठाईस सौ सैंतालीस महिला अभ्यर्थी शामिल हैं। वर्ष 2021 में 15 से 16 नवंबर तक हुई कंप्यूटर आधारित परीक्षा का परिणाम 25 मार्च को जारी किया गया था, जिसमें अट्ठाईस, सॉरी, हाँ, दो लाख पचासी हजार दो सौ एक अभ्यर्थी फिजिकल टेस्ट के लिए सफल घोषित किए गए थे। फिजिकल टेस्ट के परिणाम 12 अगस्त को जारी किए गए थे, जिसमें उनहत्तर हजार दो सौ सत्तासी अभ्यर्थियों को मेडिकल परीक्षण एवं अभिलेख सत्यापन के लिए सफल घोषित किया गया था। इनमें से पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर अभ्यर्थियों को अब अंतिम परिणाम में सफल घोषित किया गया है। तो आप इसको देख सकते हैं कि कल जो इसका रिजल्ट आ गया और पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर छात्रों को जो है यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया गया है। एसआई की बात करते हैं, दिल्ली पुलिस और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल में सब इंस्पेक्टर के तिरालीस सौ पदों पर भर्ती के लिए ऑनलाइन परीक्षा बुधवार से होने जा रही है, जिसके लिए कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी मध्य क्षेत्र में एक लाख पचहत्तर हजार तीन सौ उनतीस अभ्यर्थी पंजीकृत हैं। परीक्षा ग्यारह नवंबर तक चलेगी। एसएससी मध्य क्षेत्र के तहत यूपी और बिहार के सत्रह शहरों के छप्पन केंद्रों में परीक्षा कराई जाएगी। परीक्षा तीन पालियों में होगी, नौ से ग्यारह, साढ़े बारह से ढाई और शाम चार से छह बजे तक। आप यहाँ पर देख सकते हैं एसआई जो भी छात्रों ने दिल्ली पुलिस में अगर उन्होंने एसआई का फॉर्म डाला है तो उनकी परीक्षा आज से स्टार्ट हो रही है। सभी को ऑल द बेस्ट. चलिए अगली जो अपडेट है वो एसएससी से और भी एक अपडेट है। आपको बता दें, कल हमने बताया था कि कुछ छात्र हैं जो चश्मा लगी हुई फोटो लगाए थे, इसलिए उनका जो अभ्यर्थन था उसको निरस्त कर दिया गया, जिसको लेकर के एक अपडेट यहाँ पर आई है कि जिस फोटो पर 2021 में दी थी परीक्षा उसी पर अब फॉर्म निरस्त। एसएससी की 14 से 16 नवंबर तक प्रस्तावित जूनियर इंजीनियर भर्ती 2022 परीक्षा के हजारों अभ्यर्थियों के आवेदन पत्र चश्मा लगी फोटो या अस्पष्ट हस्ताक्षर व फोटो के कारण निरस्त कर दिए गए। अभ्यर्थियों का कहना है कि उन्होंने जिस फोटो को लगातार एसएससी की पूर्व की जेई भर्ती समेत अन्य भर्ती परीक्षाओं के लिए आवेदन किया था, उसी फोटो को अमान्य कर दिया गया है। मध्य क्षेत्र में एक हजार से अधिक ऐसे आवेदन निरस्त होने की बात कही जा रही है। हालांकि अभ्यर्थियों की ओर से आपत्तियां मिलने के बाद एसएससी ने आवेदन पत्रों का मिलान फिर से शुरू कर दिया है। आयोग सूत्रों की बात माने तो कुछ आवेदन पत्र निरस्त करने में चूक हो गई है और ऐसे अभ्यर्थियों को परीक्षा में शामिल होने का मौका मिल सकता है। ठीक है, ट्विटर पर भी जो है यहाँ पर मांग की जा रही है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कई सारे यहाँ पर केसेस बताए गए हैं। जैसे इसमें एक बताया गया कि प्रकाश पवार 22 मार्च 2021 को एसएससी की जूनियर इंजीनियर परीक्षा 2020 में शामिल हुए थे। उन्होंने 2020 की परीक्षा के लिए जिन चश्मे वाली फोटो का इस्तेमाल किया था वही फोटो 2022 की परीक्षा में भी लगाई थी। तो कहने का मतलब यही कि 2021 में जो है फॉर्म नहीं निरस्त हुआ, लेकिन 2022 में उसको निरस्त कर दिया गया। ठीक है, वहीं पर हम बात करते हैं अपनी अगली बड़ी अपडेट के बारे में जो कि है असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती को लेकर के। यहां पर बताया गया कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की परीक्षा तिथि जो है जल्द है। प्रदेश की सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में विज्ञापन संख्या इक्यावन के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर के नौ पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा तिथि जल्द घोषित हो सकती है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग प्रश्न पत्र निर्माण में लगा है। जनवरी में परीक्षा होने की पूरी की पूरी जो है यहाँ पर उम्मीद कर दी गई। परीक्षा तिथि घोषित करने की मांग को लेकर अभ्यर्थी आयोग पर प्रदर्शन भी कर चुके हैं। अभ्यर्थियों की माने तो अध्यक्ष ईश्वर शरण विश्वकर्मा के अलावा आयोग के दो सदस्यों का कार्यकाल फरवरी में पूरा हो रहा है। यदि जल्द परीक्षा तिथि घोषित नहीं होती है तो चयन प्रक्रिया जो है फिर से लंबित हो जाएगी। वहीं पर हम बात करते हैं अगली जो बड़ी अपडेट आई है कि चालीस हजार बालिकाओं को मिलेगा मुफ्त पढ़ने का मौका। प्रदेश में चालीस हजार बालिकाओं को कक्षा नौ में आवासीय सुविधा के साथ निःशुल्क शिक्षा प्राप्त करने का मौका मिलेगा। ये मौका मिलेगा उच्चीकृत हो रहे लगभग चार सौ कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालयों में। अगले दो सत्रों में बीस बीस हजार छात्रों को प्रवेश मिलेगा। प्रदेश में सात सौ छियालीस के जी बी वी हैं, इनमें से अभी केवल छप्पन के जी बी वी में कक्षा नौ से बारह तक की पढ़ाई चल रही है। इतनी बड़ी संख्या में आवासीय सुविधा के साथ पढ़ने की सुविधा प्रदेश में पहली बार दी जाएगी। प्रदेश में चार सौ छियालीस के जी बी वी को कक्षा नौ से बारह तक किया जा रहा है। इनमें से छप्पन में पढ़ाई शुरू हो चुकी है। बचे हुए तीन सौ नब्बे में पचास फीसदी में मार्च वर्ष दो हज़ार तेईस और बचे हुए स्कूलों में मार्च दो हज़ार चौबीस में पढ़ाई शुरू की जाएगी। इन्हें दो मॉडलों पर विकसित किया जा रहा है। तो आप इसको देख सकते हैं, कस्तूरबा गांधी जो बालिका विद्यालय होता है उसके बारे में यहाँ पर बात की जाइए और कहा जा रहा है कि तीन सौ के जी बी वी को भी किया जाएगा कक्षा बारह तक। दो सत्रों में चार सौ कस्तूरबा विद्यालय होंगे उच्चीकृत। आठवीं तक की पढ़ाई की सुविधा ही अभी कस्तूरबा में है। तो जो आठवीं तक की जो पढ़ाई है अब उसको जो विस्तार किया जा रहा है और नौवीं से बारहवीं तक किया जा रहा है। तो जो चालीस हजार बालिकाएं हैं उन लोगों को इसमें जो है काफी ज्यादा लाभ मिलने वाला है। तो ठीक है, तो फिलहाल मॉर्निंग अपडेट में आज इतना ही सब कुछ था। अगर कोई अपडेट और आती है आपके काम की तो सारी अपडेट आपको बताया जाएगा। तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।